हाय फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी को आपके अपने ही चैनल प्लेयर्स रिकॉर्ड पे। आज इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करने वाले हैं जो अगला टी ट्वेंटी का मैच खेला जाएगा दोस्तों S P A versus I M के बीच में। दोस्तों ये दोपहर दो तीस में पहला मुकाबला होगा और सेकंड मैच सेम टीम के बीच में 6:45 में आपको देखने को मिलेगा। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको सारे इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा बैटिंग ऑर्डर के साथ, कौन से प्लेयर ओपन करेंगे इस मैच के अंदर, कौन से खिलाड़ी फर्स्ट राउंड पे खेलने वाले हैं, सारे डिटेल्स मैं आपको इस वीडियो के अंदर शेयर करूंगा। तो ये वीडियो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा भाइयों, एक बार इस वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच करना ताकि जितने भी इंफॉर्मेशन है आपको सही तरीके से मिल पाए। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं दोस्तों तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना भाइयों। इस वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा, इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन दिया हुआ है फ्रेंड्स, इस पे क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सेलेक्ट जरूर कर लेना ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो मैं जैसे ही अपलोड करूंगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको इसी प्रकार मिलता रहेगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया स्टैट्स पसंद आता है, वीडियो से अगर आपको जरा भी हेल्प मिलता है तो एक बार वीडियो को लाइक करके हमें आप सपोर्ट कर सकते हैं। और सबसे जरूरी है फाइनल टीम के लिए दोस्तों आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो। दोस्तों कैसे ज्वाइन कर पाएंगे आप, यहाँ पे आपको मोर का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। जैसे मोर के ऑप्शन पे आप क्लिक करते हैं ना, आपको हमारा टेलीग्राम ग्रुप का लिंक इस प्रकार से हो जाएगा। ये जो टॉप में आप लिंक देख रहे हैं ये मेन चैनल का लिंक है। आफ्टर टॉस अगर कोई भी चेंजेस होगा तो फाइनल टीम फिर आपको इसी ग्रुप में मिलने वाला है, तो एक बार जरूर से जरूर ज्वाइन करके रख लेना भाइयों। बाकी नीचे जो आप देख रहे हैं दोस्तों ये Backup Channel का लिंक है। चलिए अब रिकॉर्ड्स की ओर आगे बढ़ेंगे। टाइमिंग आपको मैंने बता दिया है, ग्राउंड सेम रहेगा दोस्तों, ठीक है। एक मैच दोनों टीमों के बीच में हो चुका है और इसी ग्राउंड पे हुआ था दोस्तों, ये चीज ध्यान रखना है आपको, ठीक है। और यहाँ का पिच कंडीशन मैं आपको बता दूं, बल्लेबाजों के लिए बढ़िया ग्राउंड है, मतलब डेढ़ सौ रन एक सौ अस्सी के आसपास एक एवरेज स्कोर देखने को मिल जाएगा। हालांकि स्पेन की टीम मजबूत टीम है दोस्तों as compare to I M की टीम, ठीक है। सबसे पहले जो मैच हुआ था एक सौ सतहत्तर का टारगेट दिया था पहले बल्लेबाजी करते हुए SPA की टीम, ठीक है, बीस ओवर पे। लेकिन IM के टीम छियानवे तक ही चेस कर पाए थे, पूरी टीम ऑल आउट हो गया यहाँ पे। और पहला मुकाबला स्पेन के टीम बहुत बड़ा मार्जिन से विन करा है और इस मैच के अंदर संभावना है फिर से स्पेन के टीम ही जीतेंगे, ठीक है। ये चीज ध्यान रखना, ये टीम काफी मजबूत स्थिति में है। चलिए इन्हीं के बारे में सबसे पहले जानेंगे। मोहम्मद एहसान जो कि टीम के ओपन करते हैं, पहले मैच के अंदर इन्होंने सेंचुरी लगाया, एक सौ दो रन एक अकेला बंदा यहाँ पे दोस्तों स्कोर करा, बहुत बढ़िया बल्लेबाजी किया था। राइट हैंड बल्लेबाज अच्छे फॉर्म में है, आप इनको कैप्टन तक ले सकते हैं, बहुत बेस्ट ऑप्शन रहेगा आपके लिए। मोहम्मद यासिन का रिकॉर्ड देखते हैं दोस्तों, इनके साथ ओपन करने के लिए आया था, चौदह रन स्कोर करा, ये भी बहुत बेहतरीन बल्लेबाज है, हालांकि थोड़ा जल्दी आउट रहा था, लेकिन बेस्ट ऑप्शन है, इन दोनों को ट्राई करना है।
रवि पांचाल फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए 25 रन स्कोर कराया भाइयों। वह डैनियल का रिकॉर्ड सेकंड राउंड पे खेलते हुए 20 रन स्कोर कराया, दो ओवर का गेंदबाजी में दो विकेट निकाले हैं। ये जो खिलाड़ी आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में नजर आएंगे और बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों सबको पॉइंट देंगे। मोहम्मद कमरन थर्ड राउंड पे खेलते हुए एक रन स्कोर कराया, दो ओवर का गेंदबाजी में ये फ्लॉप रहा था, लेकिन ये भी मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन है, दो ओवर बॉलिंग करते हैं। और अगर आप कृष्णन का रिकॉर्ड देखें दोस्तों, चार ओवर चार चार नंबर पे खेलने के लिए आया था, एक रन स्कोर कराया, चार ओवर का गेंदबाजी में दो विकेट निकाले, मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन है, बल्लेबाजी गेंदबाजी ये भी करेंगे आपको, ठीक है। तो स्टार्टिंग के जो आप पांच खिलाड़ी देख रहे हैं स्पेन के टीम की तरफ से मोस्ट एंड हाई इंपॉर्टेंट रहेंगे as a allrounder as a batsman. लेकिन आप यहाँ पे चार्ली को ड्रॉप करेंगे दोस्तों, यहाँ पे सफाद को यहाँ पे दो ओवर गेंदबाजी किए थे, हालांकि यहाँ पे सफाद अली सेठ दो ओवर बॉलिंग में एक विकेट निकाले थे, लेकिन आमिर ये आपको चार ओवर बॉलिंग करते हुए दिखेंगे कंप्लीट ओवर, और इन्होंने दो विकेट इन्होंने भी निकाले थे, बहुत बढ़िया बॉलिंग करा है, आप इनको एज ए गेंदबाज ले सकते हैं। अतीफ महमूद जो कि ये तीन ओवर बॉलिंग करा था और एक विकेट निकाले। अवाशिश अहमद को फिलहाल ड्रॉप करना, जो कि लास्ट मैच के अंदर बैटिंग बॉलिंग नहीं करा है। बाकी के ये चारों खिलाड़ी आज आपको बेंचेस में दिखने वाले हैं स्पेन के टीम की तरफ से, ठीक है। बाकी लगभग सेम बैटिंग ऑर्डर रहेगा दोस्तों स्पेन के इस मैच के अंदर भी, लेकिन आईएम के टीम के तरफ से देखेंगे तो यहाँ पे नाथन जो कि टीम के ओपन करेंगे, तेरह रन स्कोर कराए इन्होंने। एडम का रिकॉर्ड देखेंगे, ये ओपन करने के लिए आता है, यहाँ पे तीस रन स्कोर कराए। ये दोनों के दोनों शानदार ओपनर बल्लेबाज है, बहुत बढ़िया दोस्तों यहाँ पे बैट्समैन है, इन दोनों को अपने टीम के अंदर लेना है इनके टीम की तरफ से। मैं भी इस मैच के अंदर इनका फॉर्म वापस हो दोस्तों और इस टीम को मतलब जिताए, क्योंकि दोस्तों पहला मुकाबला बहुत बड़ा मार्जिन से लॉस करा था और इन दोनों ओपनर बल्लेबाज अगर अच्छा स्टार्ट करते तो मैं भी मैच का हाल कुछ और होता। लेकिन कार्ल एल्टमैन का रिकॉर्ड देखेंगे तो सेकेंड राउंड पे खेलते हुए इन्होंने जीरो रन स्कोर करा था दोस्तों, अवार्ड भी खाता नहीं खोल पाए हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे डॉलिन लेंसन का रिकॉर्ड चार नंबर पे खेलने के लिए था, तेईस रन स्कोर करा दोस्तों। मिथवी अंसल का रिकॉर्ड पांच नंबर पे खेलने के लिए था, जीरो रन, चार ओवर का गेंदबाजी में भी ये फ्लॉप रहा है दोस्तों। लेकिन जॉकेब बटलर का रिकॉर्ड जो कि छह नंबर पे खेलने के लिए था, एक रन स्कोर करा था, चार ओवर का गेंदबाजी में फ्लॉप रहा ये। फ्रेशर जो कि यहाँ पे सात नंबर पे खेलने के लिए था, जीरो रन, चार ओवर का बॉलिंग में भी फ्लॉप रहा है दोस्तों। कैरन जो कि चार ओवर का गेंदबाजी में यहाँ भी फ्लॉप रहा है, इनको ड्रॉप करने वाले हैं। जोसेफ का रिकॉर्ड चार ओवर का बॉलिंग में दोस्तों इन्होंने तीन विकेट निकाला हुआ है। गेंदबाजी अगर आप देखेंगे तो इनका भी चार ओवर फिक्स है और टीम के बहुत बेहतरीन बॉलर्स में से एक है। आईएम के टीम की तरफ से इंपॉर्टेंट गेंदबाज है ये दोनों के दोनों बॉलर। हालांकि बटलर भी बढ़िया गेंदबाजी करते हैं, अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं इनको। लेकिन बेंचेस में दोस्तों ये दो खिलाड़ी देखेंगे आज आपको, तो बेंचेस प्लेयर में ये दो खिलाड़ी नजर आएंगे। बाकी SPA और IM के लगभग सेम बैटिंग ऑर्डर रहेगा, ठीक है। तो यहां से अगर आप चाहें तो आप आसानी से टीम आप बना सकते हो। फिलहाल मैंने आपके लिए एक डेमो टीम मैंने तैयार किया हुआ है, ठीक है। तो टीम एक बार आप देख लो, आपको और ज़्यादा हेल्प मिलेगा। अब शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर के विकेट कीपर से दोस्तों। यहाँ पे जो है सबसे बेस्ट रहने वाला आपके लिए, मैंने आपको बताया भी था, यहाँ पे डानियल जो कि सेकंड डाउन पे खेले हैं और दो ओवर बॉलिंग में दो विकेट निकाले भी थे, बीस रन प्लस दो विकेट इनके नाम है, विकेट कीपिंग भी करते बहुत बेस्ट ऑप्शन रहेगा। बाकी एम एसन को तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए मैंने इंपॉर्टेंट बताया ही था, सेंचुरी लगाया था पहले मैच के अंदर, तो इन दोनों खिलाड़ी को आप कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए आप यूज कर सकते हैं। बैटिंग में मैंने चार बैट्समैन को लिया हुआ, एम यासीन I am के टीम की तरफ से दोस्तों यहाँ पे एक ही प्लेयर को लिया हुआ है, स्पेन के टीम की तरफ से दो खिलाड़ी को लिया हुआ है, ठीक है। और ऑलराउंडर में दो दो प्लेयर हैं, एम कमरन और यहाँ पे दोस्तों बॉलर्स, ये भी सेफ है, जो कि यहाँ पे I am के टीम की तरफ से ये बंदा इंपॉर्टेंट रहेगा, अच्छा खेला हुआ है दोस्तों। और लास्ट मैच के अंदर देखेंगे तो इन्होंने बढ़िया पॉइंट्स दिया हुआ है। हालांकि लास्ट मैच में जिस प्रकार इन्होंने बॉलिंग करा था, मतलब चार ओवर का बॉलिंग में तीन विकेट अपने नाम करा है। बाकी देखो बॉलिंग में एक यहाँ पे इंटरेस्टिंग चीज़ है, यहाँ पे जय बटलर्स और यहाँ पे ए महमूद, ये दोनों को तो लेंगे ही काफ़ी लोग, लेकिन यहाँ पे दोस्तों ए हमजा, इनको काफ़ी लोग ड्रॉप करेंगे। याद रखना जो यहाँ पे पॉइंट्स अपडेट हुआ है ना, ये रॉन्ग है। ये लास्ट मैच के अंदर दोस्तों स्पेन के टीम के तरफ से इस खिलाड़ी ने दो विकेट निकाले थे चार ओवर का बॉलिंग में, और ये अपडेट है, लेकिन यहाँ पे दोस्तों रॉन्ग, मतलब यहाँ पे रॉन्ग पॉइंट्स अभी तक ऐड हुआ है, तो ये चीज़ ध्यान रखना है, इनको हम लोग ट्राई करेंगे। हालांकि जो यहाँ पे ट्राई करेंगे दोस्तों इनको ये भी सेफ रहेगा, ऐसा नहीं कि खिलाड़ी ये बेहतर नहीं, ये भी अच्छा खेल सकते हैं, लास्ट मैच के अंदर विकेट्स निकाले भी थे, लेकिन मैं इन पे फिलहाल ट्रस्ट करूंगा, इनके टी ट्वेंटी फॉर्मेट का पुराना रिकॉर्ड भी सही है। फिलहाल टीम प्रीव्यू आप देख सकते हैं, जिसमें से कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए इन दोनों खिलाड़ी को ट्राई करेंगे जो सबसे बेस्ट रहेगा, ठीक है। आप इनको कैप्टन के लिए ले सकते हैं क्योंकि ये बॉलिंग भी करते हैं, ये हालांकि बल्लेबाजी की है, लास्ट मैच के अंदर सेंचुरी लगाया है, ये चीज़ ध्यान रखना है, ठीक है। तो अब इस टीम को आप लोग सेव कर लो दोस्तों, ये ऑलमोस्ट फाइनल टीम है, फिर भी अगर एक दो खिलाड़ी चेंज भी होता है तो फाइनल टीम में आपको अपडेट कर दूंगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। तो सिंपली आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े रहना भाइयों, इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप क्लिक करके आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी वीडियो को लाइक करके हमें सपोर्ट जरूर करना भाइयों, मिलते हैं अगला वीडियो में और भी बेहतर इंफॉर्मेशन के साथ। शुक्रिया।